अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के कहकशां के किताब से चैप्टर नंबर 27, जो कि एक marsiyah है। तो सबसे पहले हम लोग यही समझेंगे कि आखिर marsiyah किसे कहते हैं। देखिए, marsiyah जो है ना वो रेसा शब्द से बना है, रेसा से बना है, जिसका मतलब होता है रंज व गम का इजहार करना, यानी कि किसी की मौत पर रंज व गम, दर्द का इजहार करना शेर व शायरी के अंदाज़ में लिख कर, तो उस लिखे हुए को बोला जाता है marsiyah. मतलब किसी की मौत पर रंज व गम का इजहार जो है ना शेर व शायरी के अंदाज़ में लिख कर कर देना, उसको क्या कहते हैं, marsiyah. तो ये चैप्टर जो है marsiyah है और नाम देख लीजिए, yarabchamnenazmkogulzareeramkar, ये आप लोग का चैप्टर नंबर 27। और इस चैप्टर के राइटर जो है यानी कि मुसन्निफ़, वो है मीर अनीस। तो यहाँ पर एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दूँ कि जो भी आप लोग एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछता है ना, वो राइटर यानी कि मुसन्निफ़ से पूछता है। आज तक आप लोगों के एग्ज़ाम में marsiyah से रिलेटेड क्वेश्चन तो पूछा ही नहीं है और ना ही पूछेगा, ठीक। तो अगर आप इस चैप्टर को नहीं भी पढ़ते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आप राइटर के बारे में पूरे अच्छे तरीके से पूरा डिटेल्स जो है ना आप लोगों को याद रहना चाहिए। हर जानकारी मीर अनीस के बारे में आप लोगों को याद रहना चाहिए, ताकि अगर क्वेश्चन पूछे ऑब्जेक्टिव में तो आप लोग सही सही टिक करके आए, ठीक। तो सबसे पहले आप लोग पूरे कंसंट्रेशन के साथ, पूरे फोकस के साथ, पूरी मोटिवेशन के साथ जो है ना मीर अनीस के बारे में समझ लीजिए, ठीक। और उसके बाद से ऐसा नहीं है कि मैं आप लोगों को चैप्टर नहीं पढ़ाऊंगी, पक्का पढ़ाऊंगी आप लोगों को, ये जो marsiyah है इसका तशरीह करूंगी, लेकिन सबसे पहले आप लोग राइटर यानी कि मुसन्निफ़ के बारे में जानिए। देखिए, मीर अनीस का पूरा नाम Meer babar Ali anis है। Meer babar Ali anis। क्वेश्चन पूछेगा कि मीर अनीस का पूरा नाम, ऑप्शन में दिया रहेगा Meer babar Ali anis, उसको आप लोग टिक कर लेंगे, एकदम आसानी से टिक कर लेंगे, ठीक। पैदाइश की बात कर लें तो 1802 में उत्तर प्रदेश के फैज़ाबाद के मोहल्ला गुलाब बाड़ी में इनकी पैदाइश हुई थी। 1802 में यूपी, उत्तर प्रदेश के फैज़ाबाद के मोहल्ला गुलाब बाड़ी में। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन इस तरह से पूछ सकता है कि मीर अनीस की पैदाइश कहाँ हुई, और ऑप्शन में या तो उत्तर प्रदेश दिया रहेगा, नहीं तो फैज़ाबाद दिया रहेगा, नहीं तो गुलाब बाड़ी दिया रहेगा, तीनों में से कोई एक दे सकता है। तो आप लोग तीनों याद रख याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश के फैज़ाबाद के मोहल्ला गुलाब बाड़ी में इनकी पैदाइश हुई थी, ठीक। और मीर अनीस के वालिद का नाम था मीर मुस्तहसन खलीक, और इनके दादाजी का नाम था मीर ग़ुलाम हुसैन हसन, और इनके परदादा का नाम था मीर ग़ुलाम ज़ाहक। और ये जो तीनों लोग थे यानी कि मीर अनीस के पिताजी, दादाजी और परदादाजी, ये सभी लोग शायर थे। याद रखिएगा, क्या थे? शायर। यानी कि मीर अनीस जो है ना वो एक ख़ानदानी शायर थे, उनके ख़ानदान के सभी लोग शेर व शायरी किए थे, उनके पिताजी, दादाजी, परदादा सभी लोग शेर व शायरी किए थे, ठीक है। यानी कि मीर अनीस क्या है, ख़ानदानी शायर है। वो बचपन से ही जो है ना शेर व शायरी करना शुरू कर दिए थे। 12 साल की उम्र थी तभी से ये शेर व शायरी लिखना और पढ़ना शुरू कर दिए, क्योंकि ख़ानदान में सभी लोग शेर व शायरी करते थे तो इनके अंदर भी चाहत आती थी, मतलब चाह आती थी कि मैं भी अपने पापा की तरह, अपने दादा की तरह क्या करूँ, शेर व शायरी करूँ।
तो ये बचपन से ही बारह साल की उम्र में शेर व शायरी लिखना पढ़ना शुरू कर दिए थे। और बात कर लें इनकी इब्तदाई तालीम की, लेकिन इनकी इब्तदाई यानी कि शुरुआती शिक्षा जो है ना वो घर पर मिली। मीर अनीस के घर के सभी लोग पढ़े लिखे आदमी थे, शेर व शायरी किया करते थे। तो और मतलब इनके शुरुआत की पढ़ाई लिखाई के काम जो है ना इनकी माँ जो है ना वो सबसे ज़्यादा मतलब उनका सबसे ज़्यादा योगदान था। मीर अनीस की जो माँ थी उनका सबसे बड़ा योगदान था मीर अनीस को पढ़ाने लिखाने का। और बोला भी जाता है कि बच्चों का जो है ना पढ़ाने लिखाने का जो पहला काम होता है वो माँ का होता है, यानी कि पहला गुरु, पहला टीचर किसको बोलते हैं हम लोग, माँ को, ठीक है। तो मीर अनीस की माँ जो है ना वो शुरुआत में पढ़ाई लिखाई थी अपने बेटे को, इब्तदाई तालीम जो भी शुरुआती शिक्षा दिया जाता है वो उनकी माँ अपने बेटे को मीर अनीस को दी। और उसके बाद से मीर अनीस जब मतलब जो शुरुआती शिक्षा है वो अपनी माँ से ग्रहण कर लिए, मतलब माँ उनको पढ़ाई लिखाई। और उसके बाद से ये मौलाना से भी पढ़े थे, मौलवी मीर नज़फ़ अली और मौलाना हैदर अली और मुफ्ती मोहम्मद अब्बास, ये तीनों जन जो है ना ये मौलाना है, तीनों मौलाना से मीर अनीस पढ़ाई किए थे। तो अगर क्वेश्चन पूछ दे ऑब्जेक्टिव में कि मीर अनीस के उस्ताद यानी कि टीचर का क्या नाम है, मौलवी का, मौलाना का, तो ऑप्शन में तीनों में से कोई एक दिया रहेगा मौलाना का नाम, मीर नजफ़ अली या तो फिर मौलाना हैदर अली, नहीं तो मुफ्ती मोहम्मद अब्बास। तो तीनों में से कोई भी दिया रहेगा, आप लोग टिक टिक करके आ जाइएगा, ठीक। आगे बढ़िए। और मीर अनीस जो है ना वो फैज़ाबाद में शमशीर ज़नी और सवारी भी किए थे। फैज़ाबाद में शमशीर ज़नी यानी कि तलवारबाजी भी सीखे थे और सवारी, घुड़सवारी वगैरह जो होता है वो सारा चीज़ सीखे थे। और उसके बाद से ये लखनऊ भी गए थे मीर अनीस, लखनऊ जाकर फ़ौजी ट्रेनिंग भी ये लिए थे, ठीक। और बारह साल की उम्र में, मैं आप लोग को बताई ही, बारह बरस की उम्र से ये शेर कहना शुरू कर दिए थे। और इब्तदा में ये गज़ल लिखा करते थे, गज़ल लिखा करते थे और पढ़ा करते थे। लेकिन जो है ना बाद में ये सलाम भी पढ़े थे, उसके बाद से रुबाई वगैरह, फिर उन्होंने marsiyah लिखना शुरू किया और सबसे ज़्यादा ये फेमस हुए, मशहूर हुए marsiyah लिखने की वजह से मीर अनीस, ठीक है। आगे बढ़िए। इब्तदा में जो है ना इनका तखल्लुस यानी कि शुरुआत में इनका तखल्लुस था हज़ी, यानी कि अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में इनका जो नाम यूज़ करते थे वो था हज़ी। लेकिन बाद में ये अपना तखल्लुस चेंज कर दिए और क्या लगाना शुरू कर दिए, अनीस, यानी कि अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में अब जो है ना अनीस लगाना शुरू कर दिए। किसके मशवरे पर? तो नासिख जो है ना, नासिख मतलब मीर अनीस को राय दिए कि देखिए आपका जो है ना तखल्लुस वो अच्छा नहीं है, आप अपना तखल्लुस चेंज कर लीजिए। तो नासिख के कहने पर, नासिख के मशवरे पर मीर अनीस जो है ना अपना बाद में तखल्लुस चेंज करके क्या कर लिए, अनीस लगाना शुरू कर दिए शेर व शायरी के लास्ट लाइन में। तो इनका थकल तकल तखल्लुस क्या हो गया, अनीस, ठीक। आगे बढ़िए। ज़िंदगी भर किसी दरबार में मुंसलक नहीं हुए। देखिए मीर अनीस जो है ना किस ज़िंदगी भर मतलब ज़िंदगी में एक बार भी ये किसी बादशाह के दरबार में दरबारी बनकर नहीं गए थे। ये सबसे बड़ी बात थी इनकी, मतलब सबसे बड़ी खूबी। जैसे कि होता है ना बादशाह अपने दरबार में शायर को, बड़े बड़े शायरों को बुलाता है, मतलब अब दरबार में शायर आप बोल सकते हैं शेर व शायरी पढ़ने के लिए, तो उस तरह मीर अनीस जो है ना किसी के मतलब किसी बादशाह के दरबार में दरबारी बनकर वहाँ पर शेर व शायरी पढ़ने के लिए नहीं गए थे। ये इनकी सबसे बड़ी खूबी थी। और यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि कौन थे जिन्होंने ज़िंदगी भर किसी दरबार में मुंसलक नहीं हुए, तो ऑप्शन में दिया रहेगा मीर अनीस, उसको टिक कर सकते हैं आप, ठीक। और मीर अनीस के एक हम असर थे यानी कि दोस्त थे, याद रखिएगा मिर्ज़ा सलामत अली तबीर, ये भी ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है और इनफैक्ट पूछा जा चुका है, इसको भी याद रखिएगा। और अठारह सौ सत्तावन की तबाही के बाद उन्होंने लखनऊ से बाहर निकलकर शेर व शायरी की। देखिए मीर अनीस जो है ना अठारह सौ सत्तावन की तबाही, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति तो आप लोग जानते ही होंगे, बहुत बड़ी क्रांति हुई थी अठारह सौ सत्तावन में। अंग्रेज़ों के खिलाफ जो है ना वो सबसे पहली क्रांति थी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, बहुत ही दमदार तरीके से हुई थी, जिसमें झांसी की रानी भी लड़ी थी। आप लोग जानते ही होंगे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। आप बोल सकते हैं ना इस क्रांति को अंग्रेज़ों ने दबा भी दिया और दबाने का रीज़न जो है वो हमारे भारत के देशवासी भी थे, यानी कि भारत के लोगों की वजह से ही अंग्रेज़ जो है वो इस क्रांति को दबा दिए। लेकिन खैर यहाँ पर हम लोग हिस्ट्री नहीं पढ़ रहे हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो है वो बहुत बड़े पैमाने पर हुई, बहुत मतलब तबाही ला दी थी पूरे भारत में, अंग, अंग्रेज़ों के खिलाफ ये हुई थी क्रांति। तो उस वक्त अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद जो है ना मीर अनीस लखनऊ से अब बाहर निकल कर शेर व शायरी पढ़ना शुरू किए कर दिए थे और पटना, हैदराबाद, बनारस और इलाहाबाद वगैरह वगैरह मतलब ढेर सारे अलग अलग शहर में ये जाकर क्या किया, अब शेर व शायरी सुनाया करते थे और इसी वजह से ये चारों तरफ फेमस हो गए थे। जहाँ जहाँ गए थे, पटना, हैदराबाद, बनारस, तहाँ मतलब वहाँ पर जो है ना ये मीर अनीस जो है फेमस होते गए, यानी कि मशहूर होते गए। और लास्ट में इनके इंतकाल की बात कर लें तो इनका इंतकाल हो गया था 10 दिसंबर अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी को लखनऊ में ही, 10 दिसंबर अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी को लखनऊ में। और उसके बाद से यहाँ पर मैं एक्स्ट्रा आप लोगों को लिख दी हूँ, ये क्वेश्चन पूछता है आप लोग एग्जाम में, पहला marsiyah. marsiyah तो मैं आप लोग को बता चुकी हूँ कि marsiyah किसे कहते हैं। marsiyah जिसमें किसी की मौत पर रंज व गम का इजहार करते हुए शेर व शायरी के अंदाज़ में लिखा जाए, ठीक, उसी को क्या कहते हैं, marsiyah. यानी कि रंज व गम का, दर्द का इजहार करना, किसी के मौत पर इजहार करते हुए शेर व शायरी के अंदाज़ में लिख देना, उसी को क्या कहते हैं, marsiyah. तो जो सबसे पहली बार पहली बार जब marsiyah लिखा गया था उसका नाम था नौ सरहार, याद रखिएगा। पहला marsiyah का क्या नाम है, नौ सरहार। सबसे पहली marsiyah लिखी गई थी नौ सरहार, कब, पंद्रह सौ तीन में। पंद्रह सौ तीन में सबसे पहली बार जो है ना नौ सरहार नाम का marsiyah प्रकाशित हुआ, यानी कि शाये हुआ। और ये marsiyah किसने लिखा था, तो सैयद शाह अशरफ बयाबानी ने लिखा था, याद रखिएगा। और marsiyah की तमहीद को चेहरा कहते हैं, ये ऑब्जेक्टिव में पूछता है कि marsiyah की तमहीद को क्या कहते हैं, तो चेहरा, तो ये भी याद रखिएगा, ठीक। तो ये हो गया मीर अनीस के बारे में कुछ डिटेल्स और ये एक्स्ट्रा नॉलेज मैं आप लोगों को दे दी।
ऑब्जेक्टिव में पूछता है तो इसको याद रखना ज़रूरी है, ठीक। तो अब चलिए मैं आप लोगों को ये चैप्टर को, जो जो marsiyah है इसका तशरीह कर देती हूँ। वैसे तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को कोशिश करूँगी कि बहुत ही अच्छे तरीके से समझा सकूँ और आप लोग खुद से भी इसको पढ़कर समझ सकते हैं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। देखिए babar Ali anis इस marsiyah के शुरुआत में लिखे हैं कि yarabchamnenazmkogulzareeramkar, ए अब्र करम खुश्क ज़राअत पे करम कर, तो फैज़ का मुब्दा है तवज्जो कोई दम कर, गुमनाम को एजाज़ बयानों में रकम कर, जब तक यह चमक मेहर के परतौ से न जाए, अकलीम सुखन मेरे कलम रौ से न जाए। देखिए यहाँ पर बोल रहे हैं Meer babar Ali anis की या रब या खुदा, ये जो नज़्म का चमन है, यानी कि बोल रहे हैं कि ये जो दुनिया है इस पर तू जो है ना, इस दुनिया को तुम क्या कर दे, जन्नत का एक बाग बना दे। इस दुनिया पर जितना भी क्राइम हो रहा है, जितने भी बुरे लोग हैं, इस दुनिया पर बुराई फैलती जा रही है, तो इस दुनिया पर बुराई को ख़त्म कर दे और इस मतलब इस दुनिया को ऐसा बना दे कि ऐसा लगे कि ये कोई जन्नत का बाग हो। और ए अब्र करम, यानी कि ए करम के बादल, इस सूखी हुई ज़मीन पर तू रहम कर। ये जो ज़मीन है सूख चुकी है, जिसकी वजह से खेती नहीं हो पा रहा है, इस सूखी हुई ज़मीन पर तू रहम कर और बारिश बरसा दे, जिसकी वजह से इस ज़मीन पर खेती हो सके और उससे जो फसल मिले लोगों का पेट भर सके, ठीक है। तो फैज़ का मुब्दा है तवज्जो कोई दम कर, गुमनाम को एजाज़ बयानों में रकम कर। यहाँ पर बोला जा रहा है कि या खुदा तू फैज़ का मुब्दा है, तेरे ही करम से ये दुनिया जो है वो आबाद है, सब पर तू रहम करता है और इसीलिए मैं भी क्या हूँ, गुमनाम हूँ, मुझ पर भी तू रहम कर दे और मेरे कलम में इतनी ताकत दे, इतनी कला दे कि मैं कुछ भी लिखूँ तो मतलब जादू सा हो जाए। मतलब जब तक ये सूरज, जब तक सूरज से उसकी चमक ना जाए, जब तक सूरज से चमक ना जाए, तब तक मेरे कलम से ताकत यानी कि लिखने की कला जो है वो ना जाए। मेरे कलम में हमेशा वो जो लिखने की कला है वो हमेशा रखे रखना, जब तक सूरज से उसकी चमक ना जाए तब तक मेरे कलम से जो है ना वो ताकत ना जाए, वो लिखने की कला ना जाए। मैं कुछ भी लिखूँ मैं अपने कलम से तो मशहूर व मकबूल हो, मेरे अंदर इतनी कला हो कि मैं किसी भी चीज़ को अच्छे तरीके से ज़ाहिर करूँ, बयान करूँ। ठीक। इस बाग में चश्मे हैं तेरे फैज़ के जारी, बुलबुल के ज़ुबां पर है तेरी शुक्रगुजारी, हर नोखल बरामंद है या हज़रत बारी, फल हमको भी मिल जाए रियाज़त का हमारी, वह गुल हो इनायत चमने तबे न कू को, बुलबुल ने भी सूंघा ना हो जिन फूलों की बू को। देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि ये जो दुनिया है खुदा तेरे ही करम से आबाद है। ये जो बाग, ये जो दुनिया है, दुनिया को बाग बोला गया है यहाँ पर, ठीक है। तो ये जो दुनिया है, इस दुनिया पर तेरा ही करम, तेरा ही रहम का फव्वारा बरस रहा है, यानी कि तेरी ही रहमत बरस रही है, ठीक है। इस दुनिया के मतलब कहीं पर भी देख लो, इस दुनिया में कहीं पर भी चारों तरफ खुदा तेरा ही करम, तेरा ही करिश्मा दिखाई देता है। और ये जो बुलबुलें हैं, बुलबुलों की ज़ुबान पर भी तेरा ही शुक्रगुजारी है, यानी कि वो तुझको ही शुक्रिया अदा कर रही हैं। और ये इस दुनिया में जितने भी फलदार पेड़ हैं, फलदार वृक्ष दरख्त हैं, उन फलदार जो पेड़ है उन पर जो फल अता फरमाया है खुदा तूने ही अता फरमाया है, और इसीलिए मैं भी मेहनत कर रहा हूँ और मुझे भी मेरे मेहनत का फल दे दे मेरे मौला। और मैं इस बाग का, इस दुनिया का एक ऐसा फूल हूँ, मतलब इस दुन इस बाग का मैं एक ऐसा फूल हूँ जिसको ना तो कोई देखा है और ना ही कोई बुलबुल सूंघा है। ठीक है, तो वही बोला जा रहा है। तारीफ़ में चश्मे को समंदर से मिला दूँ, कतरे को जो दूँ आप तो गौहर से मिला दूँ, ज़र्रे की चमक मेहर मुनव्वर से मिला दूँ, खारों को नज़ाकत में गुलेतर से मिला दूँ, गुलदस्ते मानी को नए ढंग से बांधूँ, एक फूल का मज़मून हो तो सौ रंग से बांधूँ, गर बज़्म की जानिब हो तवज्जो दमे तहरीर, खिंच जाए अभी गुलशन फ़िरदौस की तस्वीर, देखे ना कभी सोहबत अंजुम फल के पीर, हो जाए हवा बज़्म सुलेमान की भी तौक़ीर, यूँ तख्ते हसीनाने मानी उतर आए, हर चश्म को परियों का अखाड़ा नज़र आए। देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि अगर मैं लिखना शुरू करूँ तो तारीफ़ में मैं चश्मे को समंदर से भी मिला सकता हूँ, चश्मा यानी कि फव्वारे को समंदर से भी मिला दूँ, कतरा यानी कि पानी का जो एक बूंद होता है कतरा, तो पानी के कतरे की चमक को मैं हीरे के चमक से मिला सकता हूँ। अगर मैं लिखना शुरू करूँ तो ज़र्रे यानी कि मिट्टी की कड़ की जो चमक है उसको चांद की चमक से मिला दूँ। मेरे अंदर मतलब लिखने की इतनी कला है कि मैं जो फूल का जो कांटा होता है उस कांटे को मैं फूल से मिला दूँ। और गुलदस्ता है मतलब मैं किसी भी चीज़ को अगर लिखता हूँ तो नए ढंग से लिखता हूँ, और अगर मैं एक फूल पर मजमून लिखूँ ना तो उसको सौ तरीके से लिखता हूँ, यानी कि सौ रंग से बांधता हूँ। अगर मैं किसी भी एक चीज़ पर लिखना शुरू करूँ ना तो उसको सौ तरीके से लिखता हूँ, ठीक है। और उसके बाद से अगर मैं महफ़िल के बारे में अगर लिखना शुरू करूँ, एक महल के बारे में एक टॉपिक मैं उठा लूँ, मैं महफ़िल के बारे में अगर मैं लिखना शुरू करूँ तो मैं ऐसे लिखूँ कि मतलब उस पर जन्नत का एक गुलशन का तस्वीर खिंच जाए, मतलब ऐसा लगे उस महफ़िल के बारे में एक मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि लगेगा कि जन्नत का एक गुलशन का तस्वीर खींच चुका है। ठीक, मेरे अंदर इतनी लिखने की कला है और मैं जब लिखने लिखना शुरू करता हूँ ना तो मानी की हसीनाएँ उतर आती हैं और हर देखने वाला इंसान, हर जो आँख है वो उसको परियों का अखाड़ा नज़र आने लगता है। मतलब मैं जब लिखना शुरू करता हूँ तो मानी के हसीनाएँ उतर आती हैं, मतलब ढेर सारे मानीदार लफ्ज़ों को मैं अपने लिखावट में क्या करता हूँ, शामिल करता हूँ जब मैं लिखना शुरू करता हूँ। ठीक है, तो ये अपनी तारीफ़ की है यहाँ पर Meer babar Ali anis. ताईद का हंगाम है या हैदर सफदर, इमदाद तेरा काम है या हैदर सफदर, तू साहब इकराम है या हैदर सफदर, तेरा ही करम आम है या हैदर सफदर, तन्हा तेरे इकबाल से शमशीर बकफ़ हूँ, सब एक तरफ जमा है मैं एक तरफ हूँ। देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है, हैदर सफदर बोल रहे हैं हज़रत अली को कि हज़रत अली तेरा, तू ही साहिब करम है, तेरा ही चारों तरफ करम है, रहम है, और उसके बाद से मतलब तू हमेशा लोगों की भलाई करता है, हम हमेशा लोगों की भलाई सोचता है, ठीक है, और इसीलिए मतलब सभी लोग एक तरफ है और मैं भी शमशीर यानी कि तलवार लेकर एक तरफ खड़ा हूँ और मुझे तुम्हारी मदद चाहिए।
क्योंकि मैं अकेला हूँ और बाकी सभी लोग जो है एक तरफ जमा होकर खड़े हैं और मैं अकेला शमशीर लेकर यानी कि तलवार तलवार लेकर खड़ा हूँ। ठीक, नाकदरी आलम की शिकायत नहीं मौला, कुछ दफ्तरे बातिल की हकीकत नहीं मौला, बाहम व बाहम गुल व बुलबुल में मोहब्बत नहीं मौला, मैं क्या हूँ किसी रूह को राहत नहीं मौला। बोल रहे हैं कि नाकदरी आलम की शिकायत नहीं मौला, मतलब इस दुनिया में मुझे अगर नाकदरी मिल रही है, यानी कि मुझे वैल्यू नहीं मिले, मेरी कदर नहीं हो रही है, तो मुझे अपनी नाकदरी का शिकायत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इस दुनिया में लोग क्या मतलब क्या हकीकत जानते हैं, अब लोग जो है ना रियलिटी नहीं समझ रहे हैं, हकीकत क्या है इसको जानने की कोशिश ही नहीं कर रहे हैं। ठीक है, किस इंसान के अंदर क्या रियलिटी है, क्या हकीकत है, ये कोई नहीं समझ रहा है। अब गुल व बुलबुल में भी मोहब्बत बाकी नहीं है, और मैं क्या हूँ इस दुनिया में, इस दुनिया में तो जितने भी लोग हैं, जितने भी रूह हैं, उनको भी राहत नहीं है, तो मैं कौन सा चीज़ हूँ, ठीक, कि मुझको राहत रहेगी, मुझको भी राहत नहीं है और इस दुनिया में जितने भी लोग हैं उनको भी राहत नहीं है। ठीक है, आलम है मुकद्दर कोई दिल साफ़ नहीं है, इस अहद में सब कुछ है पर इंसाफ नहीं है। पर बोला जा रहा है कि इस दुनिया में जितने भी लोग हैं किसी का किसी का भी दिल जो है वो साफ़ नहीं है, और इस अहद में, इस दुनिया में सब कुछ है लेकिन इंसाफ नहीं है, कोई भी हकीकत रियलिटी को नहीं पहचान रहा है, ना समझ रहा है। नेक व बदे आलम में तामुल नहीं करते, आरिफ कभी इतना भी तजाहुल नहीं करते, खारों के लिए रुख तरफ़ गुल नहीं करते, तारीफ़ खुश इल्हानी बुलबुल नहीं करते, खामोश है गोशिश है दिल चूर हुए हैं, अश्कों के टपक पड़ने से मजबूर हुए हैं, अलमास से बेहतर ये समझते हैं खज़फ़ को, दूर तो घटाते हैं बढ़ाते हैं सदफ़ को, अंधेरिया है चांद बताते हैं कलफ़ को, खुद खुद खो देते हैं शीशे के लिए दुर्र नज़फ़ को, ज़ाई हैं दुर व लाल बदख्शा व अदन के, मिट्टी में मिलाते हैं जवाहर को सुखन के। देखिए यहाँ पर वही बात बोला जा रहा है कि लोग जो है वो नेक वो बद में अंतर नहीं समझ पा रहे हैं, अच्छाई और बुराई में वो डिफरेंस अंतर नहीं समझ पा रहे हैं, और मतलब वो जो अंधेर अंधेरे को वो चांद बता रहे हैं, जो धब्बा चांद पर जो है धब्बा है, ठीक, तो बोल रहे अंधेरे को वो चांद बताने लग रहे हैं। लोग अच्छाई बुराई में फ़र्क नहीं समझ पा रहे हैं, क्या अच्छा है क्या बुरा है, ठीक। और उसके बाद से मतलब क्या हो रहा है कि कांटों की वजह से वो फूल के पास भी नहीं जा रहे हैं तोड़ने के लिए। अब बुलबुलें भी जो हैं वो कहाँ तारीफ़ कर रही हैं, तारीफ़ अपनी ज़ुबान से कहाँ तारीफ़ कर रही हैं। सभी लोग क्या है खामोश हो गए हैं, मतलब कोई भी अच्छाई बुराई में फ़र्क नहीं समझ पा रहा है, रियलिटी छुपा रहा है, हकीकत छुपा रहा है। चारों तरफ तो सच में अंधेरा है, लेकिन सभी लोग बोल रहे हैं नहीं उजाला है उजाला है, सब लोग मतलब हकीकत को छुपा ले रहे हैं और इसीलिए सभी लोग क्या है खामोश हैं। और इसी यही खामोशी के वजह से मेरा जो दिल है, शीशा है दिल, शीशा का दिल, वो चूर चूर हो चुका है और इसके वजह से मेरे आँखों से अश्क है वो टपकने पर टपक पड़ने पर मजबूर हो गई, यानी कि मेरे आंखों से जो है ना आंसू निकलते, मतलब मेरी आंखों से आंसू निकल रही हैं। ठीक, क्या हो गए वह जौहरियान सुखन एक बार, हर वक्त जो उस जिन्स के रहते थे तलबगार, अब है कोई तालिब न शनासा न ख़रीदार, है कौन दिखाए किसी से यह गौहर शहवार, किस वक्त यहाँ छोड़ के मुल्क अदम आए, जब उठ गए बाज़ार से गाहक तो हम आए, ख्वाहा नहीं याक़ूत सुखन का कोई गो आज, है आपके सरकार तो यह साहब मेराज, ए बास एजाद जहाँ खलक खलक के सरताज, हो जाएगा दम भर भी दम भर में गनी बंदे मोहताज, उम्मीद इसी घर की वसीला इसी घर का, दौलत यही मेरी यही तोशा है सफ़र का। देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि एक वक्त मेरा ऐसा था जब ग्राहक, ढेर सारे ग्राहक मेरे पास आया करते थे, मेरा सामान बिकता था, लेकिन अभी मेरा वक्त ऐसा है कि सभी लोग बाज़ार से जब बेच कर चले गए हैं तब मैं लास्ट में इस मुल्क इस बाज़ार में आया हूँ। अब सभी लोग जो है ना, जितना भी दुकानदार है सभी लोग बेच कर चले गए, मैं लास्ट में आया हूँ, तो अब कोई भी ग्राहक जो है मेरे पास नहीं आ रहा है ख़रीदने के लिए, तो मैं क्या दिखाऊँ, किसको दिखाऊँ, ठीक है। और उसके बाद से आगे बोला जा रहा है, हज़रत अली को बोल रहे हैं Meer babar Ali anis कि हज़रत अली आप ही के वजह से ये जो दुनिया है आबाद हुई है, इस दुनिया के आबाद होने का वजह कारण जो है वो आप ही हैं। आप हमेशा लोगों की भलाई सोचते हैं और इसीलिए मैं आपके घर से, मुझे आपके घर से उम्मीद है और मुझे भी ऐसा लगता है कि आप हमारी मदद करेंगे, ठीक है, क्योंकि आप हमेशा लोगों की भलाई करते हैं, लोगों के बारे में अच्छा सोचते हैं। आप मतलब लोग जितने भी इस दुनिया के बंदे हैं, जितने भी लोग हैं, वो आप पर मोहताज रहते हैं हमेशा। था जोश कुछ ऐसा ही जो दावा किया मैंने, खुद सरबा गरीबा हूँ कि यह क्या किया मैंने, एक कतरा नाचीज़ को दरिया किया मैंने, तकसीर बहल कीजिए बेजा किया मैंने, हाँ सच है कि इतनी भी ताली न रवा थी, मौला या कलेजे की फफोलों की दवा थी। देखिए यहाँ पर बोल रहे हैं कि ये क्या किया मैंने, ये ये मैंने जोश में आकर क्या कह दिया, मैंने कतरा को दरिया से मिलाने की बात कह दी। यहाँ पर जो है ना Meer babar Ali anis माफ़ी मांग रहे हैं। वो शुरुआत में जो बोले थे ना, अपनी तारीफ़ किए थे कि मेरे कलम में इतनी ताकत है, मेरे अंदर इतनी कला है कि मैं पानी की एक कतरा की चमक को जो है ना हीरे की चमक से मिला सकता हूँ, मैं ज़र्रे यानी कि मिट्टी की कण को चांद की चमक से मिला सकता हूँ। ये जो अपनी तारीफ़ किए थे, बड़ाई किए थे, अपने आप को बड़ा बनाने की कोशिश कर रहे थे घमंड में, गुरूर में आकर, तो वही बोल रहे हैं कि हाँ सच है, मैंने ये सब किया, जोश में आकर मैंने ये क्या कह दिया, घमंड में गुरूर में आकर मैंने ये क्या कह दिया, मौला मुझे माफ़ कर दो, यानी कि तकसीर बहल कीजिए, यानी कि मेरे मुझको माफ़ कर दीजिए, मैंने जो भी कहा जोश में आकर कहा, ये सच है कि मैंने ये सब कहा, लेकिन मैं क्या करता आखिर, ये मेरे कलेजे की फफोलों की दवा थी, मैं उस वक्त परेशान था और इसीलिए जोश में आकर, गुरूर में आकर मैंने ये सब कह दिया, वो सब मेरे कलेजे की फफोलों की दवा थी, आखिर मैं क्या करता, तो मुझे मैंने ये ये सच है कि मैंने ये सब कहा, इसीलिए मुझे माफ़ कर दीजिए मेरे मौला, ठीक है। मुजरिम हूँ कभी ऐसी ख़ता की नहीं मैंने, भूले से भी आप अपनी सना की नहीं मैंने, दिल से कभी मदे उमरा की नहीं मैंने, तकलीद कलाम जुहला की नहीं मैंने, नाज़ा हूँ मोहब्बत पे इमाम अज़ली की, सारी अता सारी अता अली है हिमायत पे अली की। यहाँ पर बोल रहे हैं कि मुजरिम हूँ, कभी ऐसी ख़ता नहीं की थी मैंने, मतलब मुजरिम हूँ मैं, कभी ऐसी ख़ता नहीं की, भूले से भी मैं अपनी बड़ाई नहीं किया था आज तक, ठीक। और दिल से मैं किसी की मतलब अ, अमीर इंसान की तारीफ़ भी नहीं किया था, और ना ही जो जाहिल लोग होते हैं उनकी कलाम की ताली-, तारीफ़ की थी, ठीक है। मैं हमेशा जो है ना हज़रत अली से आप बोल सकते हैं उनका हमेशा रिस्पेक्ट किया हूँ और इसीलिए मैं हमेशा हज़रत अली की हिमायत में रहना चाहता हूँ, ठीक है। मैं मुझे हज़रत अली से क्या चाहिए, मदद चाहिए, ठीक, उनका आशीर्वाद मुझ पर चाहिए, ठीक। तो ये थी बात, ये हो गया आप लोगों का marsiyah कंप्लीट। I think आप लोगों को समझ में आया होगा, ठीक। उतना इंपॉर्टेंट है नहीं, बट मैं आप लोगों को तशरीह कर दी। क्वेश्चन तो पूछता है नहीं इससे रिलेटेड, इस marsiyah से क्वेश्चन नहीं पूछता है, लेकिन फिर मैं आप लोग को तशरीह कर दी, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। और कोई भी कंफ्यूजन हो आप फटाफट हमसे पूछ सकते हैं कमेंट में, मैं कोशिश करूँगी कि आप लोग के जो भी कंफ्यूजन हो उसको क्लियर करने की कोशिश करूँ। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक कीजिए और चारों तरफ शेयर कीजिए, अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।